अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए बैच में। और आज से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है ट्वेल्थ क्लास का नया बैच, जो कि 2022 से 23 तक का है। तो जितने भी स्टूडेंट जो अभी-अभी ट्वेल्थ क्लास में आए हैं और जिनका एग्ज़ाम 2023 में होने वाला है, वो सभी स्टूडेंट इस चैनल के साथ जुड़ जाए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास की तैयारी बहुत ही ज़बरदस्त और धमाकेदार तरीके से करवाई जाएगी। ये वाला जो सेशन चलेगा, ये जो बैच चलेगा, पिछले वाले बैच से भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार होगा। तो सभी स्टूडेंट जो है अभी के अभी जुड़ जाए और अभी से ही पढ़ाई करना शुरू कर दे, क्योंकि अभी से आप लोग पढ़ाई करना शुरू करेंगे ना तो एग्ज़ाम के समय तक आप लोगों का पढ़ाई का बोझ सर पर नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो अभी से पढ़ाई करना शुरू कर दीजिए ताकि आप लोग बेहतर तरीके से प्रिपेयर हो सके 2023 के आने वाले एग्ज़ाम के लिए। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी ट्वेल्थ क्लास का उर्दू। अब देखिए, आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में एक 50 मार्क्स का उर्दू आता है यानी कि 50 मार्क्स, और एक आता है 100 मार्क्स का यानी कि 100 मार्क्स का उर्दू। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को 100 मार्क्स का उर्दू पढ़ाने जा रही हूँ, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट हैं सबसे ज़्यादा जो है 100 मार्क्स पर कमेंट कर रहे थे। अब ऐसा नहीं है कि मैं 50 मार्क्स नहीं पढ़ाऊँगी, ट्वेल्थ क्लास का जो उर्दू का 50 मार्क्स का उर्दू है वो भी मैं पढ़ाना शुरू करूँगी, लेकिन फ़िलहाल जो है अभी मैं ट्वेल्थ क्लास के 100 मार्क्स का उर्दू स्टार्ट की हूँ। और जितने भी स्टूडेंट हैं जो 100 मार्क्स उर्दू लिए हैं वो, वो पढ़ना शुरू कर दे अभी। और जब मैं ट्वेल्थ क्लास के 50 मार्क्स का उर्दू स्टार्ट करूँगी तो 50 मार्क्स वाले जितने भी स्टूडेंट हैं वो पढ़ना शुरू कर देंगे। तो फिलहाल अभी आप लोग स्टार्ट कीजिए ट्वेल्थ क्लास के 100 मार्क्स उर्दू के साथ। अब देखिए, आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के 100 मार्क्स उर्दू में जो बुक पढ़ना है उसका नाम है कहकशां। अब आप लोगों का कमेंट आता है कि बताइए ट्वेल्थ क्लास के 100 मार्क्स उर्दू में कितना उर्दू का बुक पढ़ना रहता है। कितना बुक नहीं है, सिर्फ एक ही बुक है, मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। 100 मार्क्स उर्दू में सिर्फ एक ही बुक पढ़ना है उर्दू का, जिसका नाम है कहकशां बुक। कहकशां याद रखिएगा। अब कहकशां बुक का जो फर्स्ट चैप्टर है आप लोगों का, वो है Nazir Ahmad की कहानी। और ये पूरा टाइटल पता है क्या है? ये पूरा टाइटल नहीं दिया गया है, पूरा टाइटल का नाम है Nazir Ahmad की कहानी, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। तो यहाँ पर आधा ही टाइटल दिया गया है। और ये जो चैप्टर है ये एक खाका है। अब आप लोग कहेंगे कि हम लोग तो अफसाना जानते हैं कि हाँ किस्सा और कहानी को अफसाना कहते हैं, नज़्म जानते हैं कि कविता को ही नज़्म कहते हैं, लेकिन ये khaka kya चीज़ है? तो अब सुनिए खाका किसे कहते हैं। मान लीजिए कोई इंसान है और उस इंसान के रोज़मर्रा की ज़िंदगी को मैं देख रही हूँ, ठीक है, और उसकी शख्सियत को भी देख रही हूँ कि वो किस तरह का इंसान है, किस टाइप का इंसान है, उसकी नेचर कैसी है, ठीक है, ये सारा चीज़ देख रही हूँ, उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को देख रही हूँ, ठीक है। अब उस इंसान के रोज़मर्रा की ज़िंदगी के एक पहलू को उठाकर मैं लिख दी और उससे ये उजागर कर दी, ये बता दी कि वो इंसान जो है वो किस तरह का इंसान है, उसकी शख्सियत कैसी है, उसका व्यक्तित्व यानी कि पर्सनालिटी कैसा है, उस वो किस नेचर का है। तो उस लिखे हुए को जो मैं लिख कर बता दी ना, उस इंसान के रोज़मर्रा की ज़िंदगी के एक पहलू को उठाकर जो मैं लिख दी और ये बता दी कि वो इंसान जो है किस तरह का इंसान है, उसकी शख्सियत कैसी है, तो उस लिखे हुए को बोला जाता है खाका, और खाका लिखने को बोला जाता है खाका निगारी, और जो खाका लिखता है उसे बोला जाता है खाका निगार। तो ये जो चैप्टर है ये एक खाका है, और इस खाका को लिखने, इस खाका के लिखने वाले कौन है? mirza farhatullah beg. यानी कि mirza farhatullah beg क्या हो गए? खाका निगार। और इस चैप्टर के मुसन्निफ भी, लेखक भी कौन हो गए? mirza farhatullah beg। तो आप इस तरह से भी बोल सकते हैं कि Nazir Ahmad की कहानी के मुसन्निफ mirza farhatullah beg है, या फिर इस तरह से बोल सकते हैं कि Nazir Ahmad की कहानी नाम के खाका का खाका निगार mirza farhatullah beg है। यहाँ तक क्लियर हो गई। यानी कि mirza farhatullah beg जो है वो Nazir Ahmad की रोज़मर्रा की ज़िंदगी को देखा करते थे। अब मैं बताती हूँ कैसे। mirza farhatullah beg जो थे ना, वो बचपन में ब-, बच्चे थे तो वो Nazir Ahmad के पास पढ़ने के लिए जाते थे रोज़, ठीक है। अब जब वो पढ़ने के लिए mirza farhatullah beg जाते थे तो Nazir Ahmad की हर एक एक्टिविटी को देखते थे, रोज़मर्रा की ज़िंदगी को देखते थे कि Nazir Ahmad मतलब किस तरह रहते हैं, उनकी शख्सियत कैसी है, ठीक है। और जब ये बड़े हो गए mirza farhatullah beg, तो वो अपने ही उस्ताद, अपने ही टीचर पर, Nazir Ahmad पर ही उन्होंने खाका लिख दिया और उनकी शख्सियत बता दिए कि Nazir Ahmad जो है किस तरह के इंसान है, किस तरह के टीचर हैं। तो इस चैप्टर में आप लोगों को यही देखने को मिलेगा कि Nazir Ahmad जो है वो किस तरह के इंसान है, उनकी शख्सियत कैसी है, उनका नेचर कैसा है। वैसे मैं इस चैप्टर को पढ़ाऊंगी और सारा चीज़ आप लोगों को मालूम चलेगा। एक तरह से कहानी की तरह देख, कहानी की तरह ही होता है खाका, और खाका अक्सर जो है ना मज़ाहिया होता है, हंसने हंसने हंसाने वाली बात होती है उसमें। लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के मुसन्निफ़ के बारे में जानिए, यानी कि इस चैप्टर के खाका निगार के बारे में जानिए, जिनका क्या नाम है? mirza farhatullah beg। देखिए, इनको ना उर्दू का पहला खाका निगार माना जाता है। यही है mirza farhatullah beg ही है जिन्होंने उर्दू में पहला खाका लिखा, और उस खाका का क्या नाम था? Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ठीक है। इसी को लिखकर ये जो है पहले खाका निगार बन गए, ठीक है। सबसे पहला खाका इन्होंने ही लिखा है। आगे बढ़िए, इनके जद अमजद मिर्ज़ा अफजल बेग बदख्शां से तर्क वतन करके शाह आलम सानी के ज़माने में हिंदुस्तान आए और फ़ौज में मुलाजिम हुए, ठीक है। देखिए इसका मतलब क्या हुआ मैं आप लोगों को बताती हूँ, आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा। mirza farhatullah beg के जद अमजद यानी कि इनके दादा परदादा जो है ना, पूर्वज बोलिए, जिनका नाम था मिर्ज़ा अफजल बेग, वो बदख्शां से बदख्शां से तर्क वतन करके यानी कि माइग्रेशन करके बदख्शां को छोड़कर कहाँ है, शाह आलम सानी के ज़माने में हिंदुस्तान आए। हिंदुस्तान में शाह आलम सानी का राज चल रहा था, तो उस वक्त जो है अफजल मिर्ज़ा अफजल बेग बदख्शां से तर्क वतन करके यानी कि बदख्शां को छोड़ करके कहाँ आ गए, हिंदुस्तान आ गए। उस वक्त किसका शासन चल रहा था, तो शाह आलम सानी का शासन चल रहा था, और आकर वो फ़ौज में मुलाजिम हो गए, ठीक है, समझ में आया। आगे बढ़िए, mirza farhatullah beg की पैदाइश अगस्त 1885 को दिल्ली के चूड़ी वालान मोहल्ला में हुई है।
लेकिन लेकिन तज़किरा नवीसों के मुताबिक उनकी पैदाइश सितंबर अठारह सौ तिरासी में हुई है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ना वो ख़ुद कहते हैं कि मेरी जो पैदाइश हुई है वो अगस्त अठारह सौ पचासी की हुई को हुई है और अठा दिल्ली के चूड़ीवालान में। लेकिन कुछ लेखक है, राइटर, जो कि कहते हैं कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की पैदाइश जो है वो सितंबर अठारह सौ तिरासी में हुई है। अब सही क्या है? सही जो है वो ये है जो कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग खुद से ही कहते हैं कि मेरा जो पैदाइश है अगस्त अठारह सौ पचासी में हुआ है, तो बिल्कुल यही सही है। लेकिन मैं यहाँ पर दोनों चीज़ इसलिए बता दी, मैं आप लोगों को रीज़न बता रही हूँ क्यों, क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की पैदाइश कब हुई, तो आप लोग ये बता दीजिएगा कि अगस्त अठारह सौ पचासी, यही राइट है, ठीक है। और अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछता है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की पैदाइश जो है वो तज़किरा नवीसियों के मुताबिक कब हुई, तज़किरा नवीसों के मुताबिक कब हुई, तब आप लोग लिखेंगे कि सितंबर अठारह सौ तिरासी। अगर ऑप्शन में दिया रहेगा तो टिक लगा कर आ जाएंगे। तो दोनों चीज़ें बताने का रीज़न मेरा यही था कि अगर एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछता है दोनों तरह से घुमाकर तो आप लोग सही आंसर टिक करके आइएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, फ़रहत के दादा यानी कि फ़रहतुल्लाह बेग के दादा मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग के माली की माली हालत अच्छी नहीं थी और अठारह सौ सत्तावन के इनकलाब के बाद उनका ख़ानदान हिजरत करके हैदराबाद दक्कन चला गया। देखिए, फ़रहत के दादा यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के दादा का क्या नाम था? मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग। इनका जो माली हालत हालत था यानी कि आर्थिक स्थिति थी वो अच्छी नहीं थी और अठारह सौ सत्तावन की इनकलाब के बाद यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद, उस वक्त क्रांति हुआ था, उस क्रांति के बाद इनका जो ख़ानदान है वो हिजरत करके हैदराबाद दक्कन चला गया, ठीक है। जबकि पैदाइश कहाँ हुई थी? दिल्ली में हुई थी मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। तो दिल्ली से मतलब हिजरत करके वो कहाँ चले गए, इनका ख़ानदान कहाँ चला गया? हैदराबाद चला गया। आगे बढ़िए, इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम है मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बेग और इनके वालिदा यानी कि इनके माताजी का नाम है मुशर्रफ जहाँ बेगम, ठीक है। और जब मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग पैदा हुए थे और वो दस ही रोज़ के थे यानी कि दस ही दिन के हुए थे, तभी इनकी माँ जिनका नाम है मुशर्रफ जहाँ बेगम, इनका इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से रुखसत हो गई। लेकिन अभी मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग दस ही दिन के थे, उनकी पैदाइश हुए अभी दस ही दिन हुआ था, तभी उनकी माँ का इंतकाल हो गया, ठीक है। तो अब इनका पालन पोषण इनकी बेवा फूफी जिनका नाम था हुस्न जहाँ बेगम, उनके ज़ेर साया हुई, ठीक है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग को पाल पोस कर जो है हुस्न जहाँ बेगम ही बड़ा की। और उसके बाद से जो है आगे देखिए, मौलवी कमरुद्दीन से कलाम पाक पढ़े मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और उसके बाद से गवर्नमेंट हाई स्कूल कश्मीरी दरवाज़ा दिल्ली से इंट्रेंस का इम्तहान पास किया। ये याद रखना ज़रूरी है, अगर एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है तो आप लोगों को आंसर तो देना ही पड़ेगा ना। आगे बढ़िए, उन्नीस सौ एक में हिंदू कॉलेज में दाखिला लिया और उन्नीस सौ तीन में इंटरमीडिएट का सिंध हासिल किया। ये तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि उन्नीस सौ एक में जो है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग हिंदू कॉलेज में क्या किए, दाखिला ले लिए यानी कि एडमिशन हो गया उनका, और उन्नीस सौ तीन में हिंदू कॉलेज से ही वो इंटरमीडिएट पास कर लिए।
तो यहाँ पर भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए mirza farhatullah beg जो है वो कौन से कॉलेज से इंटरमीडिएट पास किए, तो वो कॉलेज का क्या नाम था? हिंदू कॉलेज, याद रखिएगा। आगे बढ़िए, अपनी तालीमी ज़िंदगी के दौरान उन्हें खेलों जैसे कि क्रिकेट, टेनिस, शतरंज वगैरह से बहुत दिलचस्पी रहती थी। यानी कि इनको पढ़ाई लिखाई के दौरान, पढ़ाई लिखाई की ज़िंदगी में इनको खेलने में भी दिलचस्पी रहती थी। और सबसे ज़्यादा ये कौन सा खेल खेलते थे? तो क्रिकेट, टेनिस और शतरंज, इस तरह के खेल खेला करते थे और काफ़ी दिलचस्पी थी mirza farhatullah beg को। आगे बढ़िए, उन्नीस सौ उनतालीस में हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर बने और उन्नीस सौ बयालीस में उसी ओहदे से सबकदोश हुए। यानी कि उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ उनतालीस में हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर बन गए mirza farhatullah beg और वो जॉब करते गए करते गए और लास्ट में आकर उन्नीस सौ बयालीस में उसी पोस्ट से इंस्पेक्टिंग अफसर बने थे, तो ये इसी पोस्ट से क्या हो गए, वो रिटायर हो गए, सबकदोश हो गया उनका। ठीक है, आगे बढ़िए, फरहत की शादी जो है अगस्त उन्नीस सौ आठ में चचा साजिद बेग की लड़की नसीमा सुल्ताना से हुई, लेकिन उनकी बीवी के इंतकाल के बाद दूसरा निकाह जो है उनकी पह, उनकी पहली बीवी की बहन जो है जिनका नाम है हमीदा सुल्ताना से हुआ। यानी कि फरहतुल्लाह बेग जो है उनकी शादी अगस्त उन्नीस सौ आठ में उनके चचा थे जिनका नाम था साजिद बेग, उनकी लड़की नसीमा सुल्ताना से हुई पहली शादी। mirza farhatullah beg की पहली शादी किससे हुई? नसीमा सुल्ताना से। लेकिन नसीमा सुल्ताना सुल्ताना का क्या हो गया, इंतकाल हो गया, उस दुनिया से रुखसत हो गई। तो फिर mirza farhatullah beg का दूसरा निकाह हुआ और वो दूसरा निकाह उनकी जो पहली बीवी थी नसीमा सुल्ताना, उन्हीं की छोटी बहन जिनका क्या नाम था, हमीदा सुल्ताना से हो गया। और mirza farhatullah beg का इंतकाल हुआ सत्ताईस अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। तो ये हो गया mirza farhatullah beg के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। अभी आगे और भी बताना बाकी है, पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर मैं आप लोगों को आगे बताती हूँ। लीजिए अब आगे बढ़िए, देखिए यहाँ पर कुछ और डिटेल्स भी मैं लिख दी हूँ mirza farhatullah beg के बारे में, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया था। तो सारा चीज़ mirza farhatullah beg के बारे में अगर आप लोग याद कर लेते हैं तो क्वेश्चन किसी भी तरह से घुमाकर पूछेगा ना तो आप लोग आसानी से लिख कर आ जाएंगे उसका आंसर, है ना। तो आगे बढ़िए, देखिए mirza farhatullah beg साहब मज़ामीन भी लिखे, यानी कि ऐसे भी लिखे थे निबंध, ठीक है, और शायरी भी की, लेकिन उनकी शोहरत की असली वजह उनके बेमिसाल खाके डॉक्टर Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी पर मुनहसर है। यानी कि mirza farhatullah beg जो है वो ऐसे भी लिखे, शेर व शायरी भी की, ठीक है, लेकिन उनको शोहरत, वो किस वजह से मशहूर हो गए, उनको इतना ज़्यादा शोहरत किस वजह से मिली? उनका मशहूर खाका जिसका नाम है डॉक्टर Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, यही खाका लिखने की वजह से है mirza farhatullah beg बहुत ज़्यादा मशहूर हो गए और इनको सबसे ज़्यादा शोहरत मिली, ठीक है, और बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था ये खाका Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ठीक है।
यह खाका पहली बार जुलाई उन्नीस सौ सतासी को शाये हुआ था। ये जो खाका है जो कि बहुत ज़्यादा मशहूर हो गया था, वो कब प्रकाशित हुआ? जुलाई उन्नीस सौ सतासी को। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। अब देखिए क्वेश्चन कितना भी तरह से घुमाकर पूछ सकता है, बस आप लोगों को हर चीज़ मालूम रहना चाहिए कि किसी भी तरह घुमाकर क्वेश्चन पूछे तो आप लोग उसका जवाब दे सके, है ना। आगे बढ़िए, इनकी कुछ तसानीफ़, तसानीफ़ मतलब समझते हैं ना, क्रिएशन। डॉक्टर mirza farhatullah beg जो है वो क्या क्या लिखे, वो कितनी किताबें लिखे, मतलब लिखने कितना वो चीज़ लिखे उसी को बोला जाता है तसानीफ़, क्रिएशन। कितना मतलब वो क्रिएट किए हैं, क्या क्या लिखे हैं, उसी को क्या कहते हैं, तसानीफ़ यानी कि क्रिएशन। तो देखिए दिल्ली का एक यादगार मुशायरा, ये भी mirza farhatullah beg का ही लिखा हुआ किताब है। फूलों वाले की सैर, ये भी mirza farhatullah beg ही ने लिखा है, ये भी उन्हीं की तसानीफ़ है, क्रिएशन है। ये दोनों जो है उन्होंने ही क्रिएट किया है। दीवान यकीन, ये भी किताब जो है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ही लिखे थे। दीवान नज़ीर, मेरी दास्तान, मेरी शायरी वगैरह वगैरह बहुत सारी किताबें mirza farhatullah beg ने लिखा था। तो ये हो गया उनका कुछ क्रिएशन। और मज़ामीन भी लिखे थे, यानी कि ऐसे निबंध जिसका नाम था मज़ामीन फ़रहत, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। अब चलिए ज़रा इस चैप्टर को समझ लेते हैं और इस पूरे कहानी को समझ लेते हैं कि mirza farhatullah beg जो है इस चैप्टर में, इस खाके में Nazir Ahmad की कैसी शख्सियत को उजागर किए हैं, ठीक है। बताया है कि Nazir Ahmad किस तरह के टीचर है, उस्ताद है, ठीक है। तो देखिए इस चैप्टर में जितने भी कैरेक्टर हैं, जितने भी किरदार हैं जो इस कहानी में, इस खाका में रोल प्ले कर रहे हैं, उसका नाम मैं लिख दी हूँ। सबसे पहले तो है डिप्टी Nazir Ahmad, इनको तो जानते ही हैं, ये एक मौलवी साहब है यानी कि टीचर है, ठीक है। अब मैं डिप्टी Nazir Ahmad को डिप्टी Nazir Ahmad ना बोलकर अब इनको मौलवी साहब बोलूँगी। क्यों? क्योंकि mirza farhatullah beg जो है इन्हीं के घर पढ़ने के लिए जाते थे और mirza farhatullah beg भी डिप्टी Nazir Ahmad को मौलवी साहब ही कहते थे, तो इसीलिए मैं इनको भी मौलवी साहब कहूँगी, ठीक है। और दूसरा कैरेक्टर है, दूसरा किरदार है mirza farhatullah beg खुद है, जो कि इस कहानी में वो खुद मतलब ये कहानी बता रहे हैं mirza farhatullah beg, ठीक है। तो mirza farhatullah beg क्या हो गए डिप्टी Nazir Ahmad के, मौलवी साहब के स्टूडेंट हो गए, शागिर्द हो गए। और उसके बाद से तीसरा कैरेक्टर है मियादानी। मियादानी भी जो है ना वो mirza farhatullah beg के फ्रेंड रहते हैं। देखिए mirza farhatullah beg और मियादानी ये एक दूसरे के जिगरी दोस्त रहते हैं, फ्रेंड रहते हैं, पूरा पक्का वाला दोस्त, ठीक है। और यही दोनों जन जो है मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए जाया करते थे बचपन में, ठीक है। और यहाँ पर मियादानी भी क्या हो गए, मौलवी साहब के शागिर्द हो गए यानी कि स्टूडेंट हो गए, क्योंकि ये दोनों जन मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए जाया करते थे, ठीक। अगला कैरेक्टर है मिस्टर रजा। मिस्टर रजा जो है वो क्लासमेट रहते हैं इन दोनों जन के, mirza farhatullah beg और मियादानी के क्लासमेट रहते हैं। हिंदू कॉलेज में mirza farhatullah beg और मियादानी पढ़ने के लिए जाते थे ना, तो उस हिंदू कॉलेज में जिस क्लास में ये दोनों जन पढ़ते थे उसी क्लास का क्लास साथी, क्लासमेट था मिस्टर रजा। अब देखिए पूरा, अब मैं शुरू से कहानी बताती हूँ, कैरेक्टर तो समझ में आ गया।
कौन क्या है और किसका दोस्त है, ये सारा चीज़ समझ में आ गया। देखिए mirza farhatullah beg और मियादानी ये दोनों जन मदरसा से साढ़े ग्यारह बजे आए। दोनों जन एक ही साथ कोई भी काम किया करते थे क्योंकि एक एक दूसरे के जिगरी दोस्त रहते हैं तो एक ही साथ काम किया करते थे, पढ़ने के लिए भी एक ही साथ, कोई भी खेल भी खेलते थे तो एक ही साथ, ठीक। तो ये दोनों जन साढ़े ग्यारह बजे मदरसा से आए। मदरसा से आने के बाद खाना वाना खाया, अपना होमवर्क बनाया और तैयार होकर एक बजे जो है वो मौलवी साहब के घर निकल गए पढ़ने के लिए, ठीक है। अब ये दोनों जन मौलवी साहब के घर का पता पूछते पूछते मतलब डेढ़ बजने में अभी पाँच मिनट बाकी था तो मौलवी साहब के घर जा पहुँचे, ठीक है। दोनों जन जब वहाँ पर गए तो देखे कि मौलवी साहब के घर का जो दरवाज़ा है वो बंद है। तो फिर ये दोनों जन mirza farhatullah beg और मियादानी जाकर दरवाज़ा खोले, मतलब बंद था, पूरा लॉक नहीं था, सिर्फ इसी तरह मतलब खड़ा कर दिया गया था दरवाज़ा, ठीक है। तो ये जाकर खोल कर अंदर एंटर किए घर के अंदर, तो देखे कि आंगन में जो है एक उनकी दाई बैठी हुई है मौलवी साहब की। उसके बाद से वो जो है mirza farhatullah beg और मियादानी घर के अंदर एक कमरे में गर्दन घुसा कर देखे, झाँके कि आखिर कौन है, चारों तरफ सन्नाटा है, कोई क्यों नहीं दिख रहा है। तभी अंदर से मौलवी साहब का आवाज़ आया कि कौन है। तब तक mirza farhatullah beg और मियादानी डर ही गए। mirza farhatullah beg बोले कि मौलवी साहब मैं और मियादानी है, ठीक है। तो अब मौलवी साहब बोले अच्छा बेटा तुम हो, चलो अंदर आ जाओ, ठीक है। अब mirza farhatullah beg और मियादानी अंदर चले गए मौलवी साहब के पास और मौलवी साहब बोले कि लाओ दिखाओ अपना किताब लाओ। तो ये दोनों जन अपना अपना किताब दे दिए मौलवी साहब को और मौलवी साहब जो है पढ़ाना शुरू कर दिए इन दोनों जन को। अब यहाँ पर देखिए mirza farhatullah beg जो है ना, एक मिनट यहाँ पर एक बिंदु रहेगा, छूट गया है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। mirza farhatullah beg यहाँ पर बिंदु छूट गया था, ठीक है, बिंदु रहेगा। तो mirza farhatullah beg जो है ना वो पढ़ने के दौरान कौन सी गलतियाँ किया करते थे, तो वो एराब की गलती किया करते थे। मौलवी साहब जो है वो पढ़ा रहे थे और देखे कि mirza farhatullah beg जो है वो एराब की गलती कर रहे हैं, यानी कि ज़बर ज़ेर पेश की गलती। मतलब mirza farhatullah beg जो है ना कभी ज़बर को ज़ेर, ज़ेर को पेश और पेश को तशदीद, मतलब इसी तरह ज़बर ज़ेर पेश में इनसे गलतियाँ होती थी। और एक थे मियादानी जो कि mirza farhatullah beg के जिगरी दोस्त थे, ये कौन सी गलती किया करते थे, तो ये शेर को नस्र की तरह ही पढ़ दिया करते थे, यानी कि शेर व शायरी को शेर व शायरी के अंदाज में न पढ़ा जाता है। तो मियादानी जो है ना शेर व शायरी को शेर व शायरी के अंदाज में नहीं बल्कि कहानी की तरह पढ़ने लगते थे। तो ये इनसे गलतियाँ होती थी। याद रखिएगा एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है कि बताइए mirza farhatullah beg जो है वो सबक पढ़ने के दौरान कौन सी गलतियाँ किया करते थे, तो वो एराब की गलतियाँ किया करते थे। या फिर इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि मियादानी जो है सबक पढ़ने के दौरान कौन सी गलतियाँ किया करते थे, तो वो शेर को नस्र की तरह पढ़ दिया करते थे। तो अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछता है आप लोग सही सही टिक लगा कर आइएगा, ठीक है।
अब देखिए मौलवी साहब जो है उस दिन पढ़ाए, वो उन मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी का वो पहला दिन था जबकि वो जो वो मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए गए थे। उस दिन मौलवी साहब पढ़ाए, इसी तरह रोज़ पढ़ाते थे। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी रोज़ पढ़ने के लिए जाते थे और मौलवी साहब रोज़ पढ़ाया करते थे। अब जो है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी जो है जिस कॉलेज में जाते थे जिसका नाम था हिंदू कॉलेज, उस हिंदू कॉलेज में जाकर मौलवी साहब की खूब तारीफ़ के पुल बांधे, मतलब बहुत ज़्यादा मौलवी साहब की तारीफ़ किए ये दोनों जन मिलकर कि मौलवी साहब बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, इस तरह उस तरह, मतलब ठीक है, बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर दिए। और मौलवी साहब के एक पढ़ाने का तरीका था कि वो चौकी पर बैठकर पढ़ाते थे, बीच में वो बैठते थे और अपने स्टूडेंट, अपने शागिर्दों को साइड साइड में बैठा दिया करते थे, ठीक है। तो इस तरह तो अपने मतलब मौलवी साहब के ये दोनों जन बहुत ज़्यादा तारीफ़ के पुल बांध दिए हिंदू कॉलेज में जाकर। अब वहाँ पर जो है वो उनका जो क्लासमेट था, क्लास साथी था, जिसका नाम था मिस्टर रजा, वो बहुत ज़्यादा मुतासर हो गया, मोटिवेट हो गया कि नहीं इतना अच्छा पढ़ा रहे हैं तो हम भी जाएंगे कल से पढ़ने के लिए, ठीक है। तो अब मिस्टर रजा जो है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग से बोला कि देखो तुम मौलवी साहब से जाकर पूछ लेना कि मैं कल से पढ़ने कल से पढ़ना चाहता हूँ, कल से आऊँ कि ना आऊँ, ठीक है। तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग बोले कि अरे कल से क्यों, चलो आज ही से पढ़ने चलो, उनसे पूछने की ज़रूरत नहीं है, चलो मैं तुम्हें आज ही लेकर चलता हूँ। तो मिर्ज़ा मिस्टर रजा बोले नहीं, पहले तुम मौलवी साहब से पूछ लेना, नहीं तो मौलवी साहब गुस्सा हो जाएंगे, पहले पूछ लेना कि मैं आ सकता हूँ कि नहीं उनके पास पढ़ने के लिए। तो मिर्ज़ा फरतु फ़रहतुल्लाह बेग बोले ठीक है, अगर तुम कह रहे हो तुम कह रहे हो तो मैं पूछ लूँगा, वरना पूछने की ज़रूरत नहीं थी, तुम इसी तरह चले जाते और पढ़ लेते। तो अगले दिन जो है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है जाकर पूछे कि देखिए मेरा एक क्लास साथी है, क्लासमेट है, जिसका नाम है मिस्टर रजा, वो आपसे पढ़ना चाहता है, तो क्या आप उसको पढ़ाएंगे? तो मौलवी साहब बोले कि देखो ये, ये कोई पूछने की बात थी, आज ही क्यों नहीं लेकर आए? तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग बोले कि नहीं, मैं तो बोल ही रहा था कि आज ही चलो, लेकिन मिस्टर रजा बोला कि नहीं, जाकर पहले मौलवी साहब से पूछ लेना कि मैं आऊँगा कि नहीं, तभी मैं आऊँगा, ठीक है, अगर वो बोल देंगे कि हाँ आना तभी मैं आऊँगा। तो मौलवी साहब बोले कि ठीक है, कल से लाना, उसका भी ज़रा देखूँगा पढ़ने का अंदाज़, तुम दोनों तो गलतियाँ करते ही हो, तुम तो एराब की गलती करते हो और मियाँ दानी शेरों को नसर की तरह पढ़ देता है, ठीक है। अब देखते हैं कि वो जनाब जो है किस तरह की गलतियाँ करते हैं। अब अगले दिन जो है ना मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, मियाँ दानी और मिस्टर रजा तीनों जन पढ़ने के लिए गए। सबसे पहले तो मिस्टर रजा मौलवी साहब के घर जा पहुँचे थे, उसके बाद से मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी गए, तीनों जन चले गए और मौलवी साहब बैठे थे। अब कोई चुपचाप, मतलब ऐसा था कि जब ये दोनों जन मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी पढ़ते थे ना, तो एक दिन जो है मौलवी साहब को मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग किताब देते थे, तो दूसरे दिन मियाँ दानी अपना किताब देते थे, फिर तीसरे दिन मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, तो चौथे दिन मियाँ दानी, इस तरह एक वन बाई वन करके अपना अपना किताब देते थे। लेकिन अब उसमें मिस्टर रजा आ गए थे, तो अब सभी ये तीनों जन चुपचाप बैठे थे, ना ही तो mirza farhatullah beg अपना किताब दे रहे थे मौलवी साहब को और ना ही मियादानी। मौलवी साहब बोले कि लाओ मिस्टर रज़ा, वो खुद ही बोले कि मिस्टर रज़ा लाओ तुम अपना किताब लाओ ज़रा, तुम पढ़ कर बताओ कैसे पढ़ते हो, ठीक है। तो मिस्टर रज़ा जो है अपना किताब दिए और मौलवी साहब जो है ना एक शेर पढ़ने को दिए मिस्टर रज़ा को, और वो जो शेर था वो मुतनब्बा का लिखा हुआ शेर था, ठीक है। वो जो शेर व शायरी लिखी हुई थी वो मुतनब्बा जो लेखक है इनकी लिखी हुई थी, जो कि अरबी शायर थे। और क्या किए वो मौलवी साहब मिस्टर रज़ा को पढ़ने के लिए दिए। अब मिस्टर रज़ा पढ़ने लगे और इतना घटिया पढ़े, मतलब इनकी गलती क्या थी कि मिस्टर रज़ा जो है ना ये भी शेर को नस्र की ही तरह ही पढ़ते थे, ये भी मियादानी की तरह ही गलतियाँ कर, किया करते थे, लेकिन शेर को नस्र की तरह पढ़ने में ये मियादानी को भी पीछे छोड़ दिए थे। मतलब शेर व शायरी को शेर व शायरी के अंदाज़ में न पढ़ते हैं, तो ये शेर व शायरी के अंदाज़ में न पढ़ के कहानी की तरह पढ़ने लगे थे और इतना घटिया पढ़े, मतलब इतना ज़्यादा गलतियाँ कर दिए मिस्टर रज़ा पढ़ने के दौरान कि मौलवी साहब चुपचाप सुनते रहे। और थोड़े देर के बाद जो है जब आपे से बाहर हुआ तो मौलवी साहब बोले कि वाह भाई वाह, मतलब मुझको भी अजब नमूने के शागिर्द मिलते हैं, जितना भी नमूना नमूना शागिर्द स्टूडेंट होता है ना सबको मेरे पास ही आना रहता है। एक काम करो मिस्टर रज़ा, मैं तुम्हें एक सलाह दूं, बुरा नहीं मानोगे? मौलवी साहब बोले मिस्टर रज़ा को। तो मिस्टर रज़ा आप डरे हुए थे, बोले कि जी मौलवी साहब बताइए। तो मौलवी साहब बोले कि एक काम करना, तुम कल से मेरे पास पढ़ने मत आना। तो अब ये सुनकर मिस्टर रज़ा डर गए कि मौलवी साहब जो है वो गुस्सा हो गए हैं। लेकिन फिर मौलवी साहब बोले कि देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि तुम मेरे पास पढ़ने ही कभी मत आना, मेरे पास पढ़ने आना, पहले जाकर तुम बेसिक नॉलेज ले लो उर्दू का, ठीक है, दूसरे जगह जाओ कहीं दूसरा जगह, और वहाँ पर जाकर पहले शुरुआत जो उर्दू का शुरुआती शिक्षा होती है, बेसिक नॉलेज होता है, उसको पहले लो, ठीक है, और तब मेरे पास आना पढ़ने के लिए, तब मैं पढ़ाऊँगा, ठीक है। मुझको भी अजीब अजीब तरीके के शागिर्द मिलते हैं, मुझे क्या मालूम था कि मुतनब्बा को, मुतनब्बा की शेर को मिस्टर रज़ा इस तरह गला घोट देंगे, इतना घटिया पढ़ेंगे, ठीक है। अब उसके बाद से मिस्टर रज़ा वहाँ पर इतना ज़्यादा बेइज्जती और बे-, शर्म महसूस किए कि दूसरे दिन जो है ना मिस्टर रज़ा मौलवी साहब के घर दिखाई भी नहीं दिए और कभी भी मिस्टर रज़ा मौलवी साहब के पास पढ़ने के लिए नहीं आए। मतलब मौलवी साहब बहुत ज़्यादा बेइज्जती भी कर दिए थे मिस्टर रज़ा की और बहुत ज़्यादा शर्मसार भी महसूस किए थे मिस्टर रज़ा, और वो ऐसा मतलब गए कि दोबारा वापस नहीं आए मिस्टर रज़ा, ठीक है। अब मौलवी साहब के पास सिर्फ mirza farhatullah beg और मियादानी यही दोनों जन पढ़ने के लिए जाया करते थे। अब एक दिन हुआ ये कि mirza farhatullah beg जो है ना वो सबक पढ़ने के दौरान एराब की गलतियाँ बहुत ज़्यादा कर दी है, मतलब ज़बर को ज़ेर, ज़ेर को पेश, पेश को तशदीद पढ़ने में ये बहुत ज़्यादा गलतियाँ कर दी, एराब की बहुत ज़्यादा गलती कर दी। और उसके बाद से मियादानी भी जो है वो भी शेर को नस्र की तरह पढ़ने में कुछ पीछे नहीं हटे, इन्होंने भी बहुत ज़्यादा गलतियाँ की शेर को नस्र की तरह पढ़ने में। अब ये देखकर ना मौलवी साहब का गुस्सा 101 डिग्री ऊपर चला गया।
ठीक है, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए और उन्होंने किताब उठाया और ऐसा फेंका कि किताब जाकर आंगन में गिरा। और मौलवी साहब बोले कि जाओ, निकल जाओ मेरे घर से, दोबारा मेरे पास पढ़ने के लिए मत आना, ना तो तुम मेरे पास पढ़ने के काबिल हो और ना मैं तुम्हारे पढ़ाने के लायक हूँ, मेरे पास कभी पढ़ने के लिए मत आना, निकल जाओ मेरे घर से। पूरा गुस्सा होकर मौलवी साहब बोले। ठीक है, गुस्सा आ गया था, इन, इन दोनों जन बहुत ज़्यादा गलती किए थे। अब मौलवी साहब का गुस्सा देखकर mirza farhatullah beg मियाँ दानी की तरफ देख रहे थे और मियाँ दानी mirza farhatullah beg की तरफ। मियाँ दानी इशारा किए mirza farhatullah beg से कि अब लग रहा है हम लोगों को निकलना ही पड़ेगा, यहाँ से जाना ही पड़ेगा। तो mirza farhatullah beg बोले नहीं, हम लोग जाएंगे नहीं, चुपचाप बैठो। लेकिन मियाँ दानी जो है उनको लगा कि अब निकलना ही पड़ेगा, वो खड़ा हो रहे थे जाने के लिए, तब तक mirza farhatullah beg उनको बैठा दिए, बोले कि बैठो ना, चुपचाप रहो, मौलवी साहब हम लोग को पढ़ाएंगे। उसी तरह mirza farhatullah beg और मियाँ दानी बैठे के वहीं पर बैठे ही बैठे रह गए। अब देखें मौलवी साहब कि ये दोनों जो है उस वक्त से बैठा ही बैठा है, टस से मस नहीं हो रहा है। मैं उस वक्त से बोल रहा हूँ मेरे घर से निकल जाओ और उस वक्त से ये वहीं पर बैठा हुआ है, टस से मस ही नहीं हो रहा है। तो मौलवी साहब बोले कि क्यों नहीं निकल रहे हो मेरे घर से, निकलो जल्दी, निकलोगे कि धक्के देकर मैं बाहर निकलवाऊँ। ये बात सुनकर mirza farhatullah beg बोले कि देखिए मौलवी साहब, जब तक आप मुझे धक्के देकर बाहर नहीं निकलवाते तब तक मैं तो जाऊंगा नहीं, और अगर आप मुझे धक्के देकर बाहर निकलवा भी देते हैं तो मैं फिर से वापस आ जाऊंगा, लेकिन पढ़ूंगा तो आप ही से। अब ये बेहयाई देखकर मौलवी साहब का गुस्सा थोड़ा नर्म हुआ। ठीक है, अब मौलवी साहब बोले कि देखो अगर तुम नहीं जाते हो यहाँ से तो मत जाओ, लेकिन मैं तुमको एक हर्फ भी नहीं पढ़ाऊँगा। तो mirza farhatullah beg बोले कि ठीक है, अगर आप नहीं पढ़ाना चाहते तो मत पढ़िए, लेकिन हम लोग बिना पढ़े यहाँ से जाएंगे ही नहीं, बिना पढ़े यहाँ से न टले हैं और न ही टलेंगे। ठीक है, अब मौलवी साहब ये बात सुनकर बोले कि देखो मेरा तबीयत बहुत ख़राब है, एक काम करो तुम आज चले जाओ, कल वापस आ जाना, ठीक है, कल आना, मैं तुमको कल पढ़ा दूंगा। ये बात सुनकर मियाँ दानी सोचे कि अब हमको जाना चाहिए, और मियाँ दानी उठने लगे, खड़ा होने लगे जाने के लिए, लेकिन mirza farhatullah beg उनको हाथ पकड़कर बैठा दिए, बोले कि बैठो। और मौलवी साहब से बोले mirza farhatullah beg कि देखिए मौलवी साहब, हम लोग पढ़ेंगे तो आज ही पढ़ेंगे और आज ही पढ़ेंगे यानी कि अभी पढ़ेंगे, आपको पढ़ाना है तो पढ़ाइए, नहीं तो हम लोग यहाँ से नहीं जाएंगे, ना ही टलेंगे यहाँ से। और आखिरकार मौलवी साहब को लास्ट में हार मानना ही पड़ा और mirza farhatullah beg और मियाँ दानी जीत गए। और मौलवी साहब बोले कि मतलब महफूज रखे खुदा तुम जैसे शागिर्दों को, तुम जैसा शागिर्द भी कहीं नहीं होगे, शागिर्द क्या, तुम तो उस्ताद के भी उस्ताद निकले, यानी कि टीचर के भी टीचर निकले। ये मौलवी साहब बोले और कहने लगे कि अच्छा चलो मैं हार गया, मैं हारा, जाओ आंगन से किताब लेकर आओ और जल्दी से सबक सुनाकर मेरा पंड छोड़ो, यानी कि मेरा पल्ला छोड़ो, मेरा पीछा छोड़ो, पता नहीं तुम जैसे शागिर्दों से मुझे कब छुटकारा मिलेगा।
ठीक है। और जाकर किताब लेकर आ गए लो ये दोनों जन और सबक को पढ़ने लगे और फिर पहले जैसा नॉर्मल हो गया, मौलवी साहब पहले जैसे पढ़ाने लगे। बाद में बहुत दिनों के बाद जो है ना मौलवी साहब mirza farhatullah beg और मियाँ दानी को बताए कि देखो मैं उस दिन तुम लोगों को आजमा रहा था कि तुम लोग मेरे घर से जा रहे हो कि नहीं जा रहे हो। अगर तुम उस दिन मेरे घर से चले गए रहते ना तो मैं अगले दिन तुम लोगों को दोबारा वापस आने ही नहीं देता किसी भी हाल में। क्योंकि जो पढ़ने वाला स्टूडेंट होता है ना, जिसको पढ़ने का शौक़ रहता है, वो अपने टीचर का भला बुरा सुनता है। अगर उसका टीचर गुस्से में आकर बोल भी दे कि निकल जाओ मेरे घर से, दोबारा कभी मत आना, तो वो स्टूडेंट जो है वहाँ से टस से मस नहीं होता है, क्योंकि उसके अंदर पढ़ने का शौक़ होता है, वो अपने टीचर का भला बुरा सुनता है। लेकिन अगर वहीं पर बदशौक स्टूडेंट रहे, यानी कि जिसको पढ़ने का शौक़ नहीं हो, ठीक है, अगर वो स्टूडेंट रहे वो धीरे से निकल जाता है टीचर के डांटने पर, एक बार बोलने पर कि निकल जाओ यहाँ से, तो वो स्टूडेंट निकल जाता है धीरे से। लेकिन जिनके पास पढ़ने का शौक़ रहता है, वो स्टूडेंट जिनके अंदर पढ़ने का जुनून रहता है, कुछ सीखने का, वो स्टूडेंट अपने टीचर का भला बुरा सुनता है और वो पढ़ कर ही जाता है। और यही चीज़ तुम लोगों में दिखाई दी। तुम जैसे शागिर्दों को खुदा सबको नसीब करे, सभी टीचर को नसीब करे, खुदा महफूज रखे तुम जैसे शागिर्दों को। पढ़ने वाला जो स्टूडेंट है, अगर उसके अंदर पढ़ने का शौक़ है तो अपने टीचर का भला बुरा सब कुछ सुनेगा। और जो बदशौक स्टूडेंट रहते हैं ना, जिनको पढ़ने का शौक़ नहीं रहता है, टीचर के एक बार डांट देने पर वो धीरे से निकल जाते हैं। तो यही अंतर होता है पढ़ने में शौक़ रखने वाले स्टूडेंट को और जिनको पढ़ने में शौक़ नहीं रहता है वो वाले स्टूडेंट को। तो यहीं पर आप लोगों का जो है ये कहानी ख़त्म होता है। I think आप लोगों को ये पूरा खाका और ये पूरा चैप्टर समझ में आया होगा और इससे आप लोगों को लास्ट में यही मालूम चलता है कि Nazir Ahmad जो है वो टाइम के, समय के पक्के इंसान है। अगर वो इतना समय दे दिए कि इतना बजे आ जाना है तो बस उतना बजे आ जाना है, मतलब परफेक्ट इंसान है Nazir Ahmad. और उसके साथ साथ आप ये भी मालूम चल रहा है कि Nazir Ahmad दिल के बहुत साफ़ है, ठीक है। वो थोड़ा गुस्सैल टाइप के हैं, उनके हिसाब से कोई काम नहीं होता है तो वो गुस्सा हो जाते हैं, बट हाँ हर काम वो जो है ना Nazir Ahmad वो दुरुस्त करते हैं और हमेशा समय के पक्के होते हैं ये। तो ये Nazir Ahmad की शख्सियत के बारे में आप लोगों को लास्ट में मालूम चलता है, ठीक है। पढ़ाने वाने का तरीका आप लोगों को सारा चीज़ समझ में आ गया कि वो चौकी पर बैठा कर पढ़ाते थे और समय के बहुत पक्के थे, एक भी गलतियाँ उनसे बर्दाश्त नहीं होती थी। एक भी कोई भी इंसान गलती कर देते था, गलती कर देता था तो Nazir Ahmad उसको बहुत ज़्यादा डांटते थे, तो इनसे गलतियाँ बर्दाश्त नहीं होती थी, प्लस समय के पक्के थे। तो ये सारी चीज़ें Nazir Ahmad के बारे में इस चैप्टर को पढ़कर आप लोगों को मालूम चला, ठीक है। तो सारे कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से इस वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट के पास ये वीडियो पहुंच सके, अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।